नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। इस साल नौ राज्यों में होने वाले चुनाव की श्रृंखला का पहला चुनाव संपन्न हो गया है। 16 फरवरी को त्रिपुरा में वोट डाले गए। अंतिम आंकड़ों के अनुसार करीब 90 फ़ीसदी मतदान हुआ है। उत्तर भारत, खासकर दिल्ली, यूपी, बिहार के लिहाज से बहुत ज़्यादा है, लेकिन पूर्वोत्तर, खासतौर से त्रिपुरा के लिहाज से ये ठीक ठाक वोटिंग है। वहाँ नब्बे फ़ीसदी से भी ज़्यादा वोट होता रहा है। खैर, जैसी आशंका थी उस पैमाने पर हिंसा या गड़बड़ी की शिकायतें नहीं मिली। हालाँकि कई जगह वोट देने से रोकने की शिकायतें आती रहीं। फिर भी इस शांतिपूर्ण चुनाव के लिए चुनाव आयोग का धन्यवाद ही कहा जाएगा। त्रिपुरा के बाद जंग शुरू हो गई है मेघालय और नागालैंड की। जी हाँ, यहाँ 27 फरवरी को वोट डाले जाएँगे। तो आज हम त्रिपुरा चुनाव की समीक्षा करेंगे और मेघालय और नगालैंड चुनाव की तैयारियों पर बात करेंगे। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। त्रिपुरा के चुनाव पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में मौजूद वरिष्ठ पत्रकार राहुल सिन्हा। मेघालय और नागालैंड की जानकारी देंगे गुवाहाटी में मौजूद हमारे साथी रिपोर्टर संदीपन तालुकादार। पहले बात कर लेते हैं राहुल सिन्हा जी से। तो राहुल जी, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
त्रिपुरा में वोट हो चुका है, करीब आपने ही बताया था कि नब्बे फ़ीसदी के करीब वोटिंग हुई है 16 फरवरी को। तो इस वोटिंग के बारे में, इसका पैटर्न, कैसा मुकाबला दिखा आपको, किस तरह का वोट दिखा, किस तरह का माहौल दिखा, जरा बताइए हमारे दर्शकों को।
जी मुकुल जी, जैसा कि आपने बताया कि 16 फरवरी को त्रिपुरा में वोट डाले गए विधानसभा की 60 सीटों के लिए। करीब करीब चुनाव आयोग के जो आंकड़े, आखिरी आंकड़े जो हमारे पास आए हैं, तो उससे पता चलता है कि 87.67 परसेंट वोट्स कास्ट हुए हैं और जो पोस्टल बैलेट्स है उनका आंकड़ा अगर आप जोड़े तो ये नब्बे फ़ीसदी का जो <clears throat> आंकड़ा है उसे छू कर निकल जाता है, नब्बे फ़ीसदी या इससे थोड़ा ज्यादा। तो ये जो है परसेंटेज ऑफ पोलिंग के हिसाब से अगर हम देखें तो त्रिपुरा की जो नॉर्मल पैटर्न ऑफ पोलिंग है, जैसा कि होता आया है, तो उससे मेल खाता है। पिछले बार 89 परसेंट हुआ था, 2013 में बयानवे परसेंट थी ऑलमोस्ट। तो ये जो है पैटर्न, ये त्रिपुरा के चुनाव के जो फीचर है उससे मेल खाते हैं। दूसरी बात तो ये कि जैसा कि हमें सब, हम सभी को मालूम था कि इस बार चुनाव का जो माहौल था वो थोड़ा सा अलग था। त्रिपुरा में जैसे लोग एक चुनाव को एक उत्सव की तरह लेते हैं, वैसा वैसा माहौल पहले से नहीं था। जैसा कि हमने न्यूज़ क्लिक के साथ जो बातचीत हमने पहले दो दफे की है, उनमें बताया था कि ये लोगों का एलिगेशन था, पॉलिटिकल पार्टीज का भी था कि 2018 के बाद कोई भी चुनाव यहाँ पे शांतिपूर्ण या निष्पक्ष नहीं हुआ है। लोगों को अपने वोट डालने का जो अधिकार है उसे इस्तेमाल करने का मौका नहीं दिया गया है। तो इस बार चुनाव आयोग अपने जो पहले जो एक्सपीरियंसेस थे उसके हिसाब से उन्होंने काफी कदम, सारे कदम उठाए, वोटर्स को सचेत करना, वोटर्स को आश्वस्त करना कि आपकी वोट आप डाल सकेंगे। और पॉलिटिकल पार्टीज ने भी खास खास तौर पे जो <clears throat> अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज थी जो इस हिंसा का शिकार थी, उन्होंने भी वोटर्स से अपील किया कि आप सुबह सबसे पहला काम जो करें वो वोट की लाइन में खड़े हो जाइए। तो ऐसा नहीं है कि हिंसा की या गड़बड़ की कोई वारदात नहीं थी। हमारे पास जो खबरें आते रहे उससे हमें पता चलता रहा, पता चला कि चुनाव के पहले रात तक काफी सारे जगह पे हिंसाएं हुई, लोगों को डराने की, धमकाने की कोशिशें हुई, घर घर जाके कि वोट डालने ना जाए। लेकिन देखने वाली बात ये रही कि 16 तारीख की सुबह से साढ़े चार पांच बजे से लोग लाइन में खड़े हो गए।
अच्छा, साढ़े चार पांच बजे से।
जी, इसे
जी,
और ये भी बताना जरूरी था कि वोटिंग जो था बहुत ही स्लो होता रहा। कहीं तो कहीं वही बहुत सी जगह पे मशीनें बिगड़ी, बहुत सी जगह पे जो पोलिंग पर्सनल थे शायद उन्हें एक्सपीरियंस की कमी थी कि पोलिंग कैसे करवाया जाता है, उस हिसाब से भी पोलिंग की रफ्तार जो थी वो थोड़ी कम होती रही। ऐसे मैं जैसे बताऊं कि सुबह नौ बजे तक नौ फीसदी पोलिंग हुई थी, ये ग्यारह बजे तक आते आते करीबन बाईस तेईस फीसदी हुई। एक बजे तक ये बढ़कर इक्यावन फीसदी हुई, तीन बजे तक सत्तर फीसदी, चार बजे तक इक्यासी फीसदी, और
यानी दोपहर बाद उसमें काफी तेजी आई।
जी जी और ऐसा भी हुआ है, मेरे पास जैसे खबरें आई है, ऐसा भी हुआ कि कोई बंदा वोटों की लाइन में ग्यारह बजे खड़ा हुआ है सुबह, उसे वोट डालने का मौका शाम को छह बजे मिला।
जी। ओ।
लंबी लाइनें थी, कतारें थी। कई जगह पे हिंसा की वारदातें जैसे कि आशंका जताई गई थी कि बहुत ज्यादा होगी, वैसी तो नहीं हुई, लेकिन ये।
लोगों ने रिपोर्ट की लगातार और शायद ये एक विपक्षी नहीं, मैं भी जोड़ दूँ इसमें कि विपक्षी पार्टियों का ही दबाव भी था लगातार चुनाव आयोग के दरवाजे पर, चाहे वो CPIM हो, चाहे वो Congress हो, अन्य दल लगातार दबाव दे रहे थे कि शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव हो पाए।
घटनाएँ हुई, लेकिन ये भी थी। जी जी, ये तो ये
तो वैसे आपको एक ये तो पैट ये हुआ। अब मैं ये तो नहीं पूछूँगा कि कौन हार रहा है कौन जीत रहा है, इसका तो फैसला दो मार्च को होगा, लेकिन मुकाबला आपको मोटे मोटे तौर पर कैसा दिखा?
जी बिल्कुल।
दो तरफा था, त्रिकोणीय था या बहुकोणीय मुकाबले, कैसा दिखाई दिया आपको?
जी मैं बिल्कुल आ, सही बात आपने पूछा कि वैसे तो त्रिपुरा में जो चुनावी मुकाबले होते हैं त्रिकोणीय होते हैं, लेकिन इस बार एक बहुत ही रोचक बात थी इसमें कि Congress और लेफ्ट जो कि बावन साल से एक दूसरे के खिलाफ लड़ते आ रहे हैं, वो एक साथ लड़ने को आ गए BJP को टक्कर देने। और तीसरी बात ये कि BJP अपने जो अलायंस पार्टनर थी आईपीएफटी, उसके साथ तो जुड़ी रही, लेकिन आईपीएफटी की जो संगठन है या उनकी जो समर्थक है उन, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा तिपरा मोथा में चला गया। इस वजह से ऐसा हुआ कि तिपरा मोथा एक बहुत ही जरूरी हिस्सा बन गया इस चुनाव का, जिसका वोटिंग पैटर्न, उसको कितने वोट मिलेंगे, कितने सीटें मिलेंगी, ये चुनाव की बाद के जो प्रक्रियाएँ होंगी, जोड़ तोड़ या सरकार बनाने की जो कार्रवाई होंगी, उसमें उनका एक बहुत ही बड़ा योगदान रहेगा। तो वैसे तो मैं बता दूँ कि चुनाव कोई हारने के लिए तो लगता नहीं है, तो BJP वाले भी ये कह रहे हैं कि उन्हें उनकी कंफर्टेबल मेजोरिटी से सरकार बनेगी। लेफ्ट फ्रंट और Congress हालाँकि ऑफिशियली कुछ नहीं बोल रहे हैं अभी तक, शायद जायजा ले रहे हैं, लेकिन Congress की प्रेसिडेंट जो है, प्रदेश की सभापति जो है वीरजीत सिन्हा जी, उन्होंने कहा कि Congress और लेफ्ट मिलकर सरकार बनाने वाले हैं। ऐसा मैंने सीपीएम के जो स्टेट सेक्रेटरी है जितेंद्र चौधरी, उनसे भी पूछा, वो भी कॉन्फिडेंट है कि सरकार Congress और लेफ्ट की ही बनेगी। सुदीप रॉय बर्मन जो BJP को छोड़कर फिर से Congress में आ गए थे, वो Congress के फेस थे इस बार, उनका भी दावा है कि कंफर्टेबल मेजोरिटी से Congress और लेफ्ट सरकार बनाएगी। और बुबागरा जो है, जो महाराजा है प्रद्योत किशोर देवबर्मन, जो तिपरा मोथा के चेयरमैन है, उनका भी ये मानना है कि बयालीस सीटों से उन्होंने चुनाव लड़ी है, लेकिन इक्कीस सीटें लेकर वो सरकार बनाएँगे। सो दावा सभी ठोक रहे हैं, किसका दा, दावे, किसकी दावे में कितनी दम है, ये तो दो मार्च को ही पता चले।
बेशक बेशक। तो आ, फिर हम आगे भी आपसे दो मार्च के आसपास बात करेंगे इस चुनाव और चुनाव परिणाम को लेकर। फ़िलहाल शुक्रिया, धन्यवाद।
जी बिल्कुल, शुक्रिया।
अब चलेंगे पूर्वोत्तर की राजनीति पर गहरी नज़र रखने वाले असम में मौजूद हमारे संवाददाता संदीपन तालुकदार जी के पास। लेकिन उससे पहले मेघालय और नागालैंड में कुछ नया कुछ घट रहा है, राजनीति बदल रही है, उसके बारे में मैं अपने दर्शकों को जानकारी दे दूँ। मेघालय में राजनीति तेज़ी से बदलती दिख रही है। नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी के साथ सत्ता में शामिल BJP ने अपना गठबंधन तोड़ दिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मेघालय में चुनाव प्रचार के दौरान 16 फरवरी को इसकी घोषणा दी की और कहा कि उनका मकसद है कि BJP सभी 60 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़े और मज़बूत बनके उभर सके। इसी तरह मेघा नगालैंड में भी काफ़ी कुछ नया घटनाक्रम हो रहा है। यहाँ दोनों जगह, दोनों राज्यों में 60-60 विधानसभा सीटें हैं। मेघालय में चार दल सत्ता में भागीदार थे, एनपीपी यानी national people's party, UDP, PDF और भाजपा। तो एन चुनाव से पहले भाजपा ने अपना गठबंधन तोड़ दिया है। सत्ता की बागडोर एनपीपी के पास थी, कोनराड संगमा मुख्यमंत्री थे। यहाँ BJP केवल दो सीटें जीतकर सत्ता में थी और Congress 21 सीटें जीतकर सत्ता से बाहर, बिल्कुल मणिपुर की तरह। तो पहले मेघालय पे बात कर लेते हैं संदीपन, ये सब कुछ नया घटनाक्रम ये क्या संकेत दे रहा है?
आ, मुकुल जी आ, नया घटनाक्रम तो है नया घटनाक्रम मतलब ये डिक्लेरेशन में सिर्फ हुआ घोषणा में हुआ लेकिन पहले से ही जो वहाँ पर राजनीति चल रही थी तो एनपीपी और BJP पहले से बोल मतलब आ, अपने से कैंडिडेट वहाँ पर दे रहे थे। आ, कोई अलायंस उसमें घोषणा नहीं हुई थी। जैसे लास्ट इलेक्शन में हम देख रहे थे कि एनपी एनपीपी और BJP के साथ गठजोड़ था। और उसमें और एक दिलचस्प बात थी जो पहले भी बताया कि कॉनराड सांगमा के खिलाफ BJP ने अपने राज्य जो वाइस प्रेसिडेंट है बर्नार्ड मराक उनको खड़ा किया साउथ टूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी से। और बर्नार्ड मराक आपका सबको पता है कि कैसे एक मिलिटेंट ग्रुप के साथ ताल्लुक रखते थे। तो उन उनकी गिरफ्तारी भी हुई थी पिछले साल कुछ केस में। तो उनको कैंडिडेट प्रोजेक्ट किया। ये सब तो चल रहा था और अभी अमित शाह ने जिस टाइप से डिक्लेयर कर दिया, घोषणा कर दिया कि एनपीपी के साथ हम लोग और कोई गठबंधन हम लोग नहीं करेंगे अपने से, ये ये तोड़ने की एक एक घोषणा की। आप इसमें जो साफ़ चीज़ें नज़र आ रही है कि जो अमित शाह जी कह चुके हैं कि बेसिकली एनपीपी के साथ तोड़ के BJP को ज़्यादा बड़ा बनाना है मेघालय की राजनीति में। जो बेसिकली BJP का एक अगर हम देखें असम में भी हम देखेंगे कि असम गण परिषद के साथ मिलके पहले आया, उसके बाद असम गण परिषद कैसे एक टाइप से बहुत सीमित हो गया, छोटा छोटा हो गया उनका दायरा। और बाकी जिस जिस रीजनल फोर्सेस के साथ BJP ने अलायंस किया और उसके साथ सत्ता में आई, उसके बाद उस रीजनल फोर्सेस का ताकत बहुत कमज़ोर कर दिया। त्रिपुरा की बात चल रही थी, त्रिपुरा में आईपीएफटी का आप देख रहे हैं कि इस बार पाँच से छह या ऐसा ही कुछ सीट, उन पाँच सीटों में वो लोग कैंडिडेट खड़ा कर पाए।
जी जी, पाँच।
तो उसके साथ आप देखेंगे नागालैंड में बहुत इंटरेस्टिंग बात हुई थी कि एनडीपीपी के साथ BJP का अलायंस है, जो उसके पास उससे पहले एनपीएफ नागालैंड पीपल्स फ्रंट तो एनपीएफ के साथ आपका एनडीए में उनका सपोर्ट है पार्लियामेंट में, लेकिन यहाँ पर एनपीएफ के साथ उसने अपना अलायंस खत्म करके एनडीपीपी के साथ किया। तो ये तो एक साफ़ चीज़ें है कि रीजनल फोर्स के फोर्सेस के साथ BJP का पहले मिलना और उसके मिलने के थ्रू वो सत्ता में आना और सत्ता में आने के बाद अपने आप को ज़्यादा बड़ा बना देना और उस रीजनल फोर्सेस का ताकत बहुत कमज़ोर कर देना उसी जगह पे। तो ये तो साफ़ दिख रहा है और अमित शाह जी उसको ओपनली डिक्लेयर भी कर चुके हैं।
तो अब जो प्रचार में तेज़ी आएगी, अब क्योंकि अब त्रिपुरा चुनाव से भी BJP फ्री हो चुकी है, अब मेघालय और नागालैंड की बारी है, सत्ताईस तारीख को वोट है।
हम्म।
आ, तो किस तरह से चुनाव प्रचार तेज हुआ है? राजनीति एक घोषणा पत्र भी सबके आ गए होंगे।
आ चुके हैं।
कुछ खास बातें घोषणा पत्र के बारे में, मेघालय और फिर नागालैंड।
अब आप घोषणा पत्र में बहुत ज़्यादा खास चीज़ें नहीं है मतलब हमको अगर बोले तो फिर BJP का जैसे सभी जगहों पे आप त्रिपुरा देखेंगे, नागालैंड देखेंगे या मेघालय में भी देखेंगे, उन लोगों का जो फोकस है वो कहने के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और कुछ कुछ स्कीम्स वुमेन महिलाओं के लिए कुछ स्कीम्स हेल्थ के लिए कुछ स्कीम्स और उसके साथ फ्री राइस हाँ फ्री अनाज देना और उसके साथ दाल ये सब नागालैंड में भी है। आ, आपका त्रिपुरा में हम देखे थे कि स्कूटी हीरा बोले थे हाईवे इंटरनेट रेलवे एयरवेज इस टाइप का कुछ आ, मामला।
जी, त्रिपुरा में तो स्कूटी भी फ्री देने की बात की थी अमित शाह ने।
तो BJP का लगभग सब जगहों पे उसका वो पैकेज है। वो पैकेज अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से अलग अलग रैपर मार के उसको पेश कर रही है। त्रिपुरा में अलग नाम से हीरा के नाम से या उसके बाद नागालैंड में आपका दूसरा एक तरीके से वो लोग आ रहे हैं उसके ऊपर बात करेंगे।
तो और विपक्षी दलों विपक्षी दलों के वादे घोषणा पत्र में कुछ खास?
मेघालय में भी लगभग वही है स्कीम्स उनका। जी हेलो।
विपक्षी दलों के वादों में, घोषणा पत्रों में कुछ खास?
अब विपक्षी दल अगर मेघालय में बोला जाए तो विपक्षी दल आप Congress और TMC को मानेंगे क्योंकि BJP भी सत्ता में थी और एनपीपी भी सत्ता में थी। तो एनपीपी का लगभग उसी मुद्दों में चल रहे हैं।
हालाँकि Congress और TMC, Congress TMC, आज, आज TMC का एक बड़ा बयान आया था कल, TMC का अभिषेक बनर्जी का।
जी।
तो जो असम और मेघालय के बीच में बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट हुआ था मुक्रो बोल के जगह पे, तो वो <clears throat> मेघालय कह रहे थे कि मेघालय में है। तो ये TMC अभी एलिगेशन लेके आ रहे आ रहे हैं कि मुक्रो में कॉनराड संगमा बहुत एक एक एडवांस पोजीशन में नहीं गए और एक बोल्ड स्टेप नहीं लिए, क्योंकि कॉनराड संगमा को डर था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ईडी, सीबीआई ये सब का रेट मारेंगे। तो ये करप्शन का इशू और आपका जो गवर्नेंस का इशू है, तो ये प्राइमरीली आपका विपक्ष में ज़्यादा साफ नजर आ रहा है। Congress का तो पूरा है करप्शन लेस फंक्शनिंग और ये Congress कह रही है। हालाँकि करप्शन का इशू इंटरेस्टिंगली BJP भी लेके आ रहा है, हालाँकि वो सत्ता में थी, वो BJP भी कह रही है कि करप्शन हुआ था, लेकिन वो सत्ता में थी। Congress का भी और विपक्षी पार्टियों का भी करप्शन, स्मूथ गवर्नेंस, ये सब
वो शायद ये क्योंकि वहाँ यहाँ इन दोनों राज्यों में BJP जूनियर पार्टनर है,
हाँ, अभी तक
तो शायद इसलिए थोड़ा करप्शन वाली बात भी वो करती रहेगी। जी।
अभी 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 तक जूनियर पार्टनर है, तो ऐसे कुछ कुछ मुद्दों को लेके आ रहे हैं। लेकिन मेघालय में मुकुल जी तीन हिस्सों में उसका अगर अगर देखेंगे, क्योंकि खासी हिल्स है आपका, जहाँ शिलोंग मेघालय का कैपिटल खासी हिल्स है, वहाँ का राजनीति का थोड़ा सा डायनामिक्स अलग है। इस तरफ आपका हो जाता है गारो हिल्स। गारो हिल्स आपका आ, आ, मतलब असम के ग्वालपारा साइड उस तरफ जाएँगे तो गारो हिल्स मिलता है, और आपका जाएँगे सिलचर के साइड में तो जयंतिया हिल्स। <clears throat> तो इन तीनों जगहों पे थोड़ा सा राजनीति की डायनामिक्स अलग होती है। खासी में जिस तरह खासी हिल्स में जो जो मुद्दे होंगे, ओवरऑल सारे मुद्दे तो सेम है, बेरोजगारी है आपका, आ, बाकी ये सब महँगाई और बाकी करप्शन, रैंसम, ये सब सारा इश्यूज है, सब जगह वो कॉमन है।
महँगाई है।
लेकिन थोड़ा बहुत जैसे गारो का एक मुद्दा था कि सेपरेट स्टेट वो भी मांग कर रहे, क्योंकि सेपरेट स्टेट <laughs> नॉर्थ ईस्ट में हर जगह पे ये डिमांड चलता है, चलता आ रहा है, अभी भी है। आ, तो गारो में ऐसा था, जयंतिया में थोड़ा सा अलग है।
जी।
हालाँकि जयंतिया में आपका मुकुल सांगमा TMC का जो लीडर है, तो TMC का थोड़ा सा आ, वो लोग शायद आ, कुछ एक आध सीट जीतेंगे। तो गारो हिल्स में भी हो सकता है कि जीते, आ, लेकिन BJP का जैसे वहाँ पर दिख रहा है कि BJP पिछले साल आ, पिछले बार सिर्फ दो सीट वो लोग जीत पाए थे।
जी।
हो सकता है कि इस बार ये ना, ये नंबर थोड़ा सा उससे बढ़ जाए, जो ग्राउंड के लोग वहाँ से हमको कह रहे, रिपोर्टिंग भेज रहे हैं। हो सकते है थोड़ा बहुत बढ़ जाए, लेकिन अभी अगर मेघालय इलेक्शन में अगर बात करना है तो ये भी आपका एक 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 जगह पे आपका एनपीपी है। एनपीपी खत्म हो गया या ये कमजोर पड़ गया ऐसा कतई नहीं है। एनपीपी अपनी मजबूती के साथ है। Conrad Sangma as a chief minister, सारे जो फोर्सेस है, खासी स्टूडेंट यूनियन जो स्ट्रांग लॉबीज होते हैं पूरा मेघालय की राजनीति में, उन लोगों के साथ बहुत ज्यादा खराब रिश्ता उनका नहीं था, क्योंकि इससे पहले मुकुल संगमा के दौरान आ, थोड़ा सा आपका पुलिस का जरा दमन उत्पीड़न ये सब का भी एलिगेशन रहा था। कॉनराड संगमा के समय में ये थोड़ा सा लोगों को लगा कि ये थोड़ा ये चीफ मिनिस्टर थोड़ा सा प्रो पीपल टाइप का जो एक प्रोजेक्शन है, हालाँकि कितना प्रो पीपल है ये तो ग्राउंड में उतरने से पता चलता है, लेकिन जो प्रोजेक्शन है वो थोड़ा मैटर करता है राजनीति में कभी कभार। आप एनपीपी है, Congress पिछले साल सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी, हालाँकि इस बार Congress का सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के उस उस जगह से अगर आपका चालान लगाना था कि बहुत आगे बढ़ जाना है, ऐसा एक इंटेंसिटी नजर नहीं आ रहा है। पता नहीं, हो सकता है कि किसी और नेटवर्क
तो एक आखिरी कमेंट थोड़ा सा बस एक संक्षेप में, क्योंकि हम सत्ताईस को चुनाव है, इस इसके इसके बाद फिर आपसे एक बार विस्तार से बात करेंगे जब बिल्कुल पीक पर होगा <clears throat> प्रचार और वोटिंग का दिन आ, सामने होगा।
जी जी।
फिलहाल एक मोटा सा एक कमेंट जानकारी की आम जनता में अब किस तरह का सकबुकाहट, किस तरह का एक माहौल कुछ दिख रहा है कि क्या क्या सोच रही है जनता?
और जनता भी मतलब हमको जो लग रहा है कि जनता पड़ताल कर रही है अभी भी, मतलब BJP को बहुत ज्यादा पसंद कर रही है मेघालय की जनता, ऐसा हमको नहीं लग रहा है, क्योंकि यूनिफॉर्म सिविल कोड वाला मामला जो BJP कह देते हैं बीच बीच में, और सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल टाइप का जो था, ये सबसे, और BJP को जाना ही जाता है उसकी हिंदुत्व की राजनीति से, तो आप ये हिल्स स्टेट्स में बहुत ज्यादा उनका पॉपुलैरिटी है कि उसको दिल से मान लेना, ये इतना ज्यादा तो नहीं दिख रहा है। हालाँकि एनपीपी के पक्ष में और एंटी इनकम्बेंसी दोनों चीजें है, लेकिन वो अभी कहना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है कि आ, कितना कहाँ तक ले जाएँगे। लेकिन एक बात कह सकते हैं कि Congress का थोड़ा सा हमको आ, उसका जिस इंटेंसिटी से एक्सपेक्ट कर रहे थे आ, पूरा राज्य में, तो उनका इतना प्रेजेंस हमको नहीं दिख रहा है। तो जनता, जाहिर सी बात है, तो जनता को अगर चूज करना है, इक्कीस सीटें थी, पता नहीं उनका इंटरनल politics भी कुछ होगा क्या है।
जबकि वो पिछली बार 21 सीटें जीती थी 60 में से।
आ, लेकिन ये, ये सारा देख के जनता का पास जो ऑप्शन होता है शायद वो एनपीपी, BJP और आपका TMC के बीच में जाके इधर उधर मतलब वहाँ तक चला जाएगा शायद।
जी, तो चलिए अभी फिर आपके पास एक बार फिर आएँगे और फिर एक पड़ताल करेंगे जनता के मूड की भी और पार्टियों के दावों और प्रचार की भी। फिलहाल शुक्रिया, धन्यवाद।
तो दोस्तों, आपने सुना त्रिपुरा की जानकारी हमें दी राहुल सिन्हा जी ने और मेघालय और नागालैंड का हाल बता रहे थे संदीपन तालुकदार। त्रिपुरा के बाद अब जैसा कि आपको बताया ही, मेघालय और नागालैंड में चुनाव है 27 फरवरी को और तीनों राज्यों के परिणाम एक साथ आएँगे 2 मार्च को। तो फिलहाल आज इतना ही, इस एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर विस्तार से मेघालय और नागालैंड की हम बात करेंगे, आपके साथ जुड़ेंगे। आप हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहिए, हमारी पत्रकारिता को समर्थन देते रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वेबसाइट को पढ़िए और पढ़ाइए, हमारे साथ खड़े रहिए। धन्यवाद, नमस्कार।